कहा जाता है कि वासना, यानी कि लस्ट, इंसान का एक ऐसा इमोशन है जो छुपाए छुप जाता है, लेकिन जब नहीं छुप पाता तब किस्सा बन जाता है। और ऐसे ही वासना को सेंटर में फोकल पॉइंट रखकर उसके आसपास चार कहानियों को बुना गया है नई मूवी Lust Stories 2 में। पहली कहानी है Made For Each Other. ये कहानी है वेदा और अर्जुन की। वेदा और अर्जुन एक दूसरे से ऑनलाइन इत्तेफाक से मिले और उनके परिवार की सम्मति से उनकी शादी भी होने वाली होती है। अर्जुन और वेदा के परिवार के सभी लोग बहुत खुश हैं और साथ में बैठकर चाय पी रहे होते हैं। तभी वेदा की विधवा दादी जो काफ़ी बूढ़ी हो चुकी हैं, वो सबके सामने आकर वेदा और अर्जुन से पूछती हैं कि उन्होंने शारीरिक संबंध बनाए या नहीं। सभी लोग चौंक जाते हैं। वेदा के पिताजी अपनी माँ को अंदर कमरे में जाने के लिए कहते हैं, लेकिन तभी वेदा की दादी बताती है कि शारीरिक संबंध शादी का वो अहम हिस्सा है जिसके बारे में कोई बात ही नहीं करना चाहता और उसी वजह से काफ़ी सारे रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं। वेदा और अर्जुन दादी की बोल्ड बातों को सुनकर चौंक भी जाते हैं और खुश भी हो जाते हैं, मानो उन्हें हरी झंडी मिल गई हो। वहीं वेदा के पिताजी अपनी माँ यानी वेदा की दादी के ऐसे व्यवहार से शर्मिंदा है और उनसे बात करना भी बंद कर देते हैं। वेदा जब अकेले में अपनी दादी को बताती है कि उसे नहीं पता था कि उसकी दादी इतनी खुले सोच वाली है, तब दादी बताती है कि अगर उसके दादाजी आज जिंदा होते तो आज भी वो दोनों उतने ही एक्टिव होते। उन्होंने शादी से पहले दादाजी के साथ गांव में, खेत में कितनी ही बार शारीरिक संबंध बनाए थे। वेदा की दादी का मानना था कि खुशहाल शादी की नींव एक हेल्दी शारीरिक संबंध पर निर्भर है। दादी का मानना है कि अगर नई कार खरीदने से पहले उसकी टेस्ट ड्राइव ली जाती है तो जीवन साथी जिसके साथ पूरी ज़िंदगी गुजारने वाले हैं उसका कोई टेस्ट क्यों नहीं। यहाँ तक कि वेदा की दादी उसके अपने बेटे यानी वेदा के पिताजी को भी ये बात सुना देते हैं कि उनके और उनके बहू के बीच में ऐसे कोई भी संबंध नहीं, इस बात का उन्हें बहुत ज़्यादा अफसोस है। एक दिन वेदा और अर्जुन ऐसे ही नाइट क्लब में जाते हैं और वहाँ से होटल के रूम में, जहाँ पर दोनों के बीच संबंध बनता है। पहले तो वेदा इस संबंध से पूरी सेटिस्फाई नहीं होती, लेकिन कुछ बार अर्जुन के साथ संबंध बनाने के बाद वो दादी को बताती है कि उन दोनों के बीच सब कुछ ठीक है और अब वो दोनों शादी करना चाहते हैं। वेदा और अर्जुन की शादी हो जाती है।
ये कहानी हमें ये बताती है कि उम्र चाहे कितनी भी हो, अगर हम अपनी सोच को जवान रखेंगे तो हम कभी भी बूढ़े नहीं हो पाएंगे। तो ऐसी ही नई पुरानी हिंदी मूवीज़ की कहानियों के लिए please do subscribe to my channel Popcorn Time With Vandanaa. धन्यवाद।